नमस्कार, आप देख रहे हैं news world india, मैं हूं आपके साथ जूही सिंह। उज्बेकिस्तान के समरकंद में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी SCO की समिट हुई है। इस समिट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के साथ दुनिया के कई बड़े नेता एक साथ जुटे। दो साल बाद उज्बेकिस्तान के समरकंद में SCO की फिजिकल समिट हुई है। दरअसल कोरोना महामारी के चलते फिजिकल समिट नहीं हो सकी थी। इस बार की SCO समिट इसलिए भी खास रही क्योंकि कोविड के दौर के बाद पहली बार चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग अपने देश से बाहर किसी अंतर्राष्ट्रीय समिट में हिस्सा लिया। दूसरी वजह यह है कि यूक्रेन युद्ध के बाद ये पहला मौका है जब पुतिन और जिनपिंग एक दूसरे के आमने-सामने हुए। तो चलिए आज जानते हैं कि आखिर क्या है ये SCO समिट और क्या है इसका महत्व। अप्रैल 1996 में एक बैठक हुई, इसमें चीन, रूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और ताजिकिस्तान शामिल हुए। इस बैठक का मकसद था आपस में एक दूसरे के नस्लीय और धार्मिक तनाव को दूर करने के लिए सहयोग करना। तभी से शंघाई फाइव कहा गया। हालांकि देखा जाए तो सही मायनों में इसका गठन 15 जून 2001 को हुआ। तब चीन, रूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान ने शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की। इसके बाद नस्लीय और धार्मिक तनाव को दूर करने के अलावा कारोबार और निवेश बढ़ाना भी इसका मकसद बन गया। आपको बता दें कि 1996 में जब शंघाई फाइव का गठन हुआ था तब इसका उद्देश्य था कि चीन और रूस की सीमाओं पर तनाव को कैसे रोका जाए, कैसे उन सीमाओं को सुधारा जाए। ये इसलिए क्योंकि उस समय बने नए देशों में तनाव था और ये मकसद महज तीन साल में ही हासिल हो गया, इसलिए इसे सबसे प्रभावी संगठन माना जाता है। अब ये भी आपको बता देते हैं कि राजनीति, अर्थशास्त्र, विकास और सेना के मुद्दों पर केंद्रित यह संगठन यानी SCO कितना ताकतवर है। शंघाई सहयोग संगठन में आठ सदस्य देश शामिल हैं। इसमें चीन, रूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, भारत और पाकिस्तान है। इसके अलावा भी चार पर्यवेक्षक देश जिनमें ईरान, अफगानिस्तान, बेलारूस और मंगोलिया है। इस संगठन का मुख्य उद्देश्य क्षेत्रीय सुरक्षा सुनिश्चित करना, सीमा मुद्दों को हल करना, आतंकवाद और धार्मिक अतिवाद का समाधान करना और क्षेत्रीय विकास को बढ़ावा देना है। इस संगठन में यूरेशिया यानी कि यूरोप और एशिया का 60% से भी ज्यादा क्षेत्रफल है। दुनिया की 40% से भी ज्यादा आबादी इसके सदस्य देशों में रहती है। साथ ही दुनिया की जीडीपी में भी इसकी एक चौथाई हिस्सेदारी है। इतना ही नहीं, इसके सदस्य देशों में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के दो स्थायी सदस्य चीन और रूस के अलावा चार परमाणु शक्तियां चीन, रूस, भारत और पाकिस्तान भी शामिल हैं। अब एक नज़र डालते हैं कि इन ताकतवर देशों के समूह में भारत की क्या भूमिका है। तो ये जान लीजिए कि 2005 में कजाकिस्तान के अस्ताना में हुई समिट में भारत, पाकिस्तान, ईरान और मंगोलिया ने भी हिस्सा लिया। ये पहली बार था जब SCO समिट में भारत शामिल हुआ था। 2017 तक भारत SCO का पर्यवेक्षक देश रहा। 2017 में SCO की सत्रहवीं समिट में संगठन के विस्तार के तहत भारत और पाकिस्तान को इसके सदस्य का दर्जा मिला था। SCO को इस समय दुनिया का सबसे बड़ा क्षेत्रीय संगठन माना जाता है। इस संगठन में चीन और रूस के बाद भारत सबसे बड़ा देश है। तो ये थी SCO यानी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ी कुछ अहम जानकारियां। अभी के लिए बस इतना ही। बने रहिए News World India के साथ।